राजस्थान की शिक्षा में बढ़ते कदम के तहत आपके SA-2 द्वितीय योगात्मक आकलन आपके हुआ है। 19 तारीख को ये पेपर था हिंदी का, कक्षा 6 का। तो हिंदी के पेपर में आपके 15 में से कितने प्रश्न सही हो रहे हैं आप कमेंट करके बताना। देखिए आइए इसके हम आंसर देख लेते हैं। और यहाँ पे आपको सभी पेपर इसी प्रकार से मिल जाएंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरे पिताजी की माताजी, मेरे पिताजी की माताजी मेरी क्या लगती है, तो इसमें आ जाएगा आपके दादी, इसका आंसर हो जाएगा आपकी दादी। फिर आपको ये गद्यांश पढ़ के 2 से 4 तक के प्रश्नों के जवाब देने, तो इसमें आपको रेखांकित शब्द का आपको विलोम बताना है, ठीक है। तो रेखांकित शब्द इसमें नहीं दे रखा है, तो रेखांकित शब्द दे रखा है इसमें बरा, तो बरा का विलोम क्या होगा, खाली हो जाएगा। इसमें आंसर आ जाएगा आपके दूसरे में फर्स्ट ऑप्शन खाली। बंदर कैसा था, तो बंदर बहुत शरारती था, इसमें आपको भरना था शरारती। गद्यांश में पानी की विशेषता, पानी का विशेषण क्या है, तो पानी का विशेषण है कि पानी गर्म है। पानी कैसा है, पानी गर्म है, तो इसमें आपको गर्म भरना था। फिर इसमें श्याम की पुस्तक मोहन के पास है, इस वाक्य में संज्ञा के कितने भेद हैं, तो इसमें आपके दो प्रकार के भेद हैं। नेक्स्ट है समीर सुरीला गाना गा रही हैं, तो इसमें आपके गा आएगा। और मछली का बहुवचन मछलियाँ होता है, तो यह स्त्रीलिंग है, तो इस कथन में किस प्रकार की मछली का बहुवचन मछलियाँ हैं, तो इस यह स्त्रीलिंग है, इस कथन में किस प्रकार का जो गलती है, तो इसमें तो इसमें आपके दोनों सही है। नेक्स्ट है अमित कल ही उदयपुर जाएगा, तो इसमें किस प्रकार का काल होगा, तो ये कल ही उदयपुर जाएगा, ये आपके भविष्य काल का होगा। जिसे अक्षर का ज्ञान न हो उसको कहते हैं निरक्षर, क्या कहते हैं उसको, निरक्षर। फिर आपके एक पंक्तियाँ दे रखी इनको पढ़ के जवाब देना था। मोर को अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड था, लेकिन एक बार तालाब में अपनी परछाई देखी, उसने अपने पैरों अपने पैर देखकर उसको बहुत दुख हुआ। तो रेखांकित शब्द का समानार्थी बताना है, तो तालाब का हो जाएगा आपके सरोवर, तो आपके दसवें में था सरोवर। इसी प्रकार से मोर को अपनी सुंदरता पर क्या था, तो उसको घमंड था, तो यहाँ पे घमंड कर देना है। और फिर अब अगला प्रश्न है, मेरा विद्यालय रेलवे स्टेशन के पास है, तो इसमें आएगा आपके के पास है। इस बालिका का क्या क्रिया कर रही है, तो यह एक रस्सी कूद रही है, क्या कर रही है, कूद रही है, इसमें आप आएगा कूदना। और खरगोश को, ये फिर आपको पंक्तियाँ पढ़नी है और इसके ऊपर आपको प्रश्नों के जवाब देने। तो चौदहवें का उत्तर है आपकी खरगोश को किस पर घमंड था, तो खरगोश को अपनी चाल पर जो बहुत घमंड था, इसमें आपके आएगा चाल पर। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, तो अपने आप पर जो हमें मतलब अपने से दूसरों को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए और अपने आप पे घमंड जो नहीं करना चाहिए। ये आपके बी वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ये अपने आप पर घमंड नहीं करना इसका शिक्षा है। अच्छा, खरगोश को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, ये कमेंट करके बताना। तो ये सभी पेपर थे आपके हिंदी का, और सभी पेपर मैं आपको यहाँ पे अपलोड कर दूंगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इसी प्रकार से आगे पेपर भी मिलते रहें।